Hello friends, welcome to my channel home life busy life. Friends, घर तो साफ़ सुथरा ही अच्छा लगता है, लेकिन आज हमारा घर बहुत बुरा लग रहा है देखने में। हर तरफ सामान फैला हुआ है, लेकिन मैं फिर भी आपको वीडियो शेयर कर रही हूँ क्योंकि ये सबके साथ होता है जब घर में पेंटर्स आते हैं या मिस्त्री आते हैं सारे। ये मेरा रूम है, देखिए कितना बुरा लग रहा है देखने में। चलो कोई बात नहीं, अब कलर हो जाएगा ना तो सब अच्छा लगने लग जाएगा। आ, हर कोई सोचता है कि हमारे घर में तो ज़्यादा तोड़फोड़ नहीं होगी और कहीं कलर भी नहीं उतर रहा, लेकिन पता नहीं ये पेंटर्स लोग जब घर में घुसते हैं ना तो हर एक दीवार में से मतलब वो कलर छुटा छुटा के ये दिखाते हैं कि ये कंडीशन थी तुम्हारे घर की, देखो तुम्हें पहले करवाना चाहिए था रिपेयर। सच में दोस्तों हमें लग नहीं रहा था कि हमारा घर इतनी बुरी कंडीशन में होगा। पेंटर्स जहाँ जाते हैं वहीं पर ही कलर छुड़ा देते हैं, जितना सही होता है वो भी छुड़ा देते हैं। दोस्तों ये देखो, ये वॉल है ना, ये मैंने इस पर wall paper लगाया था। ये वॉल ख़राब थी इसलिए मैंने इस पर wall paper लगा दिया था। ये हमारा ड्राइंग रूम है, इसमें कलर हो चुका है और एक वॉल पे wall paper लगाना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर ये भैया आए थे एल्बम लेके wall paper वाले, तो हमने इसमें से डिसाइड करा है wall paper कि हमें कौन सा wall paper लगाना है। फ्रेंड्स ऑर्डर करने के तीन दिन बाद भैया ये wall paper लेकर आए थे हमारे घर में। एक रोल हमें सेवनटीन हंड्रेड का भैया ने बताया था और जो कि हमारी एक वॉल पे चार रोल लगे हैं। तो ये हमें वॉल लमसम एक एक वॉल हमें छः सात हज़ार की पड़ी है। Wall paper लगाने के लिए उन्होंने डिज़ाइन को पहले मैच किया, पूरा रोल जब वो उन्होंने खोल के देखा और जहाँ पर डिज़ाइन मैच होता था वो उसी हिसाब से कटिंग करते रहे। इनके पास एक ऐसा कटर होता है जो आसानी से पेपर को काट देता है। तो जितनी भी लाइंस कटनी थी वो सभी उन्होंने मतलब देखिए कैसे कितना शार्प ये नाइफ़ होता है, ये मेरे पास भी है, काफ़ी काफ़ी शार्प होता है। और फिर ये सारा पेपर काटने के बाद उन्होंने एक प्लास्टिक की पॉलीथीन थी उसके ऊपर wall paper को उल्टा करके रख दिया और उनके पास ये कुछ केमिकल था, ये उन पानी में उन्होंने पहले मिक्स किया और ये बहुत ही फिसल रहा था। मैंने भी इसको ब्रश को पकड़ा तो मेरे से लगाया नहीं जा रहा था, इतना ब्रश फिसल रहा था। फिर उसके बाद इन्होंने wall paper के बैक साइड पे इसको ब्रश के साथ लगा लगा के रखते गए और इस तरीके से wall paper को फोल्ड करते गए ताकि जो डिज़ाइन है उसके ऊपर ना लगे, सिर्फ बैक साइड पे लग लगे।
आप लोग घर पे भी आसानी से इसको लगा सकते हो। मैं इसको इज़िली लगा सकती हूँ। ये देखिए भैया ने क्या करा, जैसे हमारे डोर लगे रहते हैं तो उसके अंदर सबसे पहले ये Wall Paper को मतलब लगाया ताकि बाद में दिक्कत ना हो। तो जितना उसको, उनको कटिंग में लेना था उन्होंने कटिंग में ले लिया। बाकी देखिए कितने तरीके से लगा रहे हैं भैया। एक रोल कम पड़ गया था तो फिर बाद में एक रोल मंगाया था। पहले भैया हमारी वॉल के लिए तीन रोल लेके आए थे, फिर बाद में एक और आया। फ्रेंड्स, अब बना रही हूँ मैं uttapam. Uttapam बनाने के लिए मैंने एक कटोरी सूजी लिया है और एक कटोरी मैंने इसमें दही लिया है और आधा कटोरी मैंने इसमें पानी लिया है और मैंने कुछ सब्जियाँ इसमें काट करके पहले से ही डाल ली थी। और इसको हम थोड़ा सा भाप में पकाते हैं। पहले एक तरफ मैंने तवे पे घी लगा लिया था और फिर आराम से मैंने अपने इस बैटर को फैला लिया और फिर मैंने एक तरफ से ढक कर के रख दिया और उसको पकने दिया। इसको भाप में ही पकाना होता है और जब तक ये पक नहीं जाए इसको बार बार पलटते रहना चाहिए ताकि ये जल ना जाए, ये ज़्यादा सिक ना जाए। देखिए फ्रेंड्स, अब ये हमारा uttapam अच्छे से पक चुका है। अब आप इसको चाय और सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं, जिससे भी आप खाना चाहें। अब मैं जा रही हूँ छत पे, क्योंकि छत पर भी हमारा कुछ काम चल रहा है। हम लोग यहाँ पर ये शेड डलवा रहे हैं। यहाँ पर छत बड़ी है तो हमें काफ़ी दिक्कत होती थी। ये जो हमने ग्रीन शेड डलवा रखा है ना, यहाँ पर नीचे जाल है, तो जाल से हमारे यहाँ आंधी तूफ़ान आता था ना, तो सारे मतलब डस्ट अंदर चली जाती थी और यहीं से बरसात का पानी भी अंदर चला जाता है और ममटी से होता हुआ भी बरसात का पानी सीधा अंदर चला जाता है, जिसकी वजह से हम लोग यहाँ पर शेड डलवा रहे हैं। जब फ्रेंड्स घर साफ़ सुथरा हो जाएगा और ये शेड भी कंप्लीट हो जाएंगे, तब उसके बाद मैं एक और वीडियो शेयर करूँगी आपके साथ। अभी तो सब अस्त व्यस्त था, पर जो भी है यही है, एक लाइक तो बनता है।
हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे लगा आपको ये मेरा वीडियो? और अगर आपको अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, उससे मेरे नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगी।
हम्म।
तो फ्रेंड्स, ये जो मेरा बिखरा हुआ घर था, बाद में जब मेरा घर सुंदर और प्यारा हो जाएगा, जब कलर पूरा हो जाएगा, तब भी मैं आपको वीडियो शेयर करूँगी।
हाँ।
और जो मैंने आज uttapam बनाया है वो डाइट वालों के लिए है, जो डाइटिंग करते हैं, हल्का फुल्का नाश्ता।
हाँ हाँ जी।
वैसे तो सबको पता होगा, पर मैंने जो बनाया बहुत ही अच्छा बना, एकदम प्रॉपर तरीके से बना। फ्रेंड्स, अभी के लिए इतना ही, मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ।
हम्म।
Bye bye.